नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका महायोग टीवी चैनल में दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बहुत सी जानकारी बताएंगे, पर जानकारी बताने से पहले आपसे एक अनुरोध करना चाहेंगे कि आप इस वीडियो को पूरा ही देखें, क्योंकि अधूरा ग्यान हमेशा खतरनाक ही होता है, इसलिए महायोग टीवी चैनल आपसे विशेश अनुरोध करता है कि आप इस वीडियो को पूरा ही देखें, चलिए जान लेते हैं, ऐसा कौन सा भोजन है जो हमें नहीं खाना चाहिए, एक तरह से कहा जाए कि ऐसा कौन सा तीन प्रकार का भोजन होता है, जो हमें भूल कर भी नहीं करना चाहिए, इसके बारे में दोस्तों, मैं आपको संपूर्ण जानकारी बताऊंगा, पर दोस्तों, जानकारी बताने से पहले यह भी कहना चाहूंगा, कि आप इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें, और इस चैनल को भी जरूर सब्सक करें, क्योंकि इतनी जानवर्धक जानकारी आपको कहीं नहीं मिलेगी, दोस्तों, आगे जानकारी बताने से पहले आपसे महायोग टीवी चैनल एक छोटा सा अनुरोध करना चाहेगा, कि आप अपनी राश को हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बता दें, जिससे कि हम आपक इन प्रकार के भोजन से मनुष्य की आयू कम होती है, इस प्रसंग में एक प्राचीन कथा है, इस कथा के माध्यम से हम आपको बताते हैं कि मनुष्य को किस प्रकार का भोजन करना चाहिए, भोजन करने का सही तरीका और सही दिशा कौन सी है, भोजन कब करना चाहिए, तथ अब भगवान श्री कृष्ण देवर्शी नारद को देख कर उनका स्वागत करते हुए कहते हैं, आईए देवर्शी, द्वारिका में आपका स्वागत है, आज किस प्रयोजन से आप द्वारिका में पधारे हैं, अवश्य ही कोई महत्वपूर्ण समाचार लेकर आये होंगे तब देवर्शी कहते हैं, हे प्रभू, आप सब कुछ जानते हुए भी पूछ रहे हैं, मैं आज आपके पास मेरी एक्स शंका का निवारन करने के लिए ही आया हूँ, कृपया आप अपने इस भक्त की द्विधा को दूर कीजिए, तब श्री कृष्ण मुस्कुराते हे देवर्शी, मैं अवश्य जानता हुँ कि आप किस कारण से दुखी है और आपके मन की द्विधा को भी मैं अवश्य जानता हुँ, इसीलिए आप आपके मन में जो भी शंका है, अथवा प्रश्न है, आप निसंकोच होकर पूछिए, मैं आपकी शंका का निवारन बढ़ाने वाला होता है और किस प्रकार का भोजन आयू को कम करने वाला होता है, हे प्रभु, मनुष्य को भोजन किस दिशा में मूख करके करना चाहिए, भोजन करने से पूर्व कौन सा मंत्र बोलना चाहिए, कृपा करके आप मुझे इन सभी प्रश्नों के उत्तर दीज तब श्री कृष्न कहते हैं हे देवर्शी, आज आपने समस्त मनुष्य जाती के कल्यान के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न किया है, यह बात सत्य है कि मनुष्य जिस प्रकार का भोजन करता है, उसी के अनुसार उसका स्वभाव, भाग्य और उसका अगला जन्म निर्धारित होता है, हे देवर्शी, इस विशय में एक प्राचीन इतिहास है, जो मैं आपको सुनाता हूँ, त्रेता युग में यह कथा, महर्शी अगस्ति ने भगवान श्री राम को सुनाई थी, इसी लिए इस कथा का महत्व बहुत अधिक है, इस प्राचीन कथा के मा प्रापों का नाश होता है, और उसे सिग्दहों वर्षों तक दान करने का पुन्य मिलता है, देवर्शी कहते हैं, हे प्रभु, मैं इस कथा को अवश्य सुनना चाहता हूँ, इस कथा को मैं ध्यान पूर्वक सुनूंगा, और इसका प्रचार प्रिथवी लोक पर करूंग श्री कृष्ण कहते हैं, प्राचीन काल की बात है, उस समय एक बहुत बड़ा जंगल था, उस जंगल का आकार सौयोजन था, लेकिन उस जंगल में कोई भी पशू और पक्षी नहीं रहते थे, केवल व्रिक्ष और पेड़ पौधे ही थे, कोई भी पशू उस जंगल की तर से गुजर रहे थे, तो उन्हें एक बहुत ही अजीब चीज दिखाई दी, उस जील के पास एक बहुत बड़ा आश्रम था, जो बहुत पुराना हो गया था, लेकिन फिर भी अत्यंत सुंदर और पवित्र दिखाई पड़ रहा था, उस आश्रम में कोई भी साधू तथा भी नहीं रहता था, वह आश्रम पूरी तरह से खाली था, अगस्ते मुनी एक रात के लिए उस आश्रम में ठहर गए, और सुबह उठकर वे उस जील के पास चले गए, तो उन्हें रास्ते में एक मुर्दा अर्थात लाश पड़ी हुई दिखाई पड़ी, जो शरीर से अ प्रित्यू कैसे हो गई, तथा वह इस जंगल में आखिर कैसे आया होगा, उस मरे हुए आदमी के बारे में जानने की अगस्ति मुनी को जिज्यासा हुई, तभी अचानक आकाश में उन्हें एक दिव्य विमान दिखाई पड़ा, और वह दिव्य विमान उस जील के समीप आकर रुख गया, और उस विमान से एक दिव्य पुरुष उतरा, और वह उस जील में नहाने के लिए चला गया, जील में नहाने के बाद वह बाहर आया, और उस मुर्दे का मान्स खाने लगा, उसने भर पेट उस मोटे ताजे मुर्दे का मान्स खा लिया, और फिर से विम तुम मुर्दे का मांस क्यों खा रहे हो। ऐसा भोजन भला कोई देवता कैसे कर सकता है। पिताजी की मृत्यू के बाद मुझे विदर्भ देश का राजा बना दिया गया और मैं वहाँ सावधानी के साथ राज्य चलाने लगा। तपस्या करने का निश्चय करके मैं जंगल में रहने के लिए चला गया। अपने राज्य को मैंने अपने छोटे भाई सूरत को सौप दिया और उसे राजा बना दिया। फिर इस जील के पास आकर मैंने कठोर तपस्या करना आरंभ किया। असी हजार वर्षों तक मैंने इस जंगल में तपस्या की और उसी के प्रभाव से मुझे ब्रम्ह लोक की प्राप्ती हुई। लेकिन ब्रम्ह लोक पहुचने के बाद भी मुझे भूख और प्यास अधिक सताने लगी। मेरे सभी इंद्रिये तिल मिला उठे। फिर मैंने ब्रम्ह लोक के सर्वश्रेष्ठ देवता ब्रम्हाजी से पूछा, हे भगवान, मैंने तो सुना है कि ब्रम्ह लोक में किसी भ प्राणी को भूख और प्यास नहीं लगती है, फिर मुझे भूख और प्यास क्यों लग रही है, ये मेरा पीछा क्यों नहीं छोड़ रही है, कृपया आप मुझे बताईए कि मैं किस चीज का सेवन करूँ, फिर ब्रम्ह देव ने कहा, हे राजन, पृत्वी पर दान धर् प्राथियों को भोजन नहीं दिया, तुमने सदैव ही उच्चिष्ठ भोजन किया है, बिना सनान किये ही तुम भोजन किया करते थे, भोजन शुरू करने से पहले तुमने ईश्वर का धन्यवाद नहीं किया, स्वाधिष्ठ भोजन को दूसरों को दिये बिना ही तुमने से ग्रहन कर लिए, इसी कारण से तुम्हें ये पाप लगा है, इसी लिए तुम्हें ब्रम्ह लोक में भी भूख और प्यास का कष्ट उठाना पड़ रहा है जीवित रहते हुए तुमने अनेक प्रकार के आहारों का अकेले ही सेवन किया है, अनेक प्रकार के पकवान तुमने अकेले ही खाए हैं, दूसरों को नहीं दिये है, जिससे तुम्हारा शरीर तो बल्वान बन गया, किन्तु तुम्हारा पुन्यक्षीन हो गया, अब तुम्हारे लिए एक ही उपाय है, उस जील के पास तुम्हारा शरीर पड़ा हुआ है, तुम उसी का मान सखा कर अपनी भूख मिटाओ, ब्रम्हा जी द्वारा इस प्रकार से कहने पर राजा ने कहा, हे प्रभू, अपने शरीर का भक्षन कर लेने के पश्चात मेरा क्या होगा, उसके बाद मैं क्या खाऊंगा, मेरे खाने के लिए कुछ भी शेश नहीं रहेगा, कृपया कुछ ऐसा भोजन बताए, जिसका भक्षन कर लेने पर भूक मिट जाए, और जो कभी खत्म ना हो, तब ब्रम्ह देव कहते हैं, हे राजन, तुम्हारा शरीर ही मैंने अक्षे बना दिया है, उसे तुम रोज खाओगे, फिर भी यह समाप्त नहीं होगा, वह दूसरे दिन फिर से उग आएंगे, और उन्हें तुम फिर खा सकोगे, और जब तुम अपने शरीर का मांस खाते हुए, सौ वर्ष बीत जाएंगे, उसके बाद तुम्हारे इसी जंगल में एक दिन महर्शि अगस्त पधारेंगे, और उन्हीं के द्वारा तुम इस पाप से मुक्ति पा सकोग इस प्रकार से राजा ने सारी हकीकत महर्शि अगस्ति को बता दी और कहने लगे, हे विप्रवर, मेरा शरीर कभी नश्ट नहीं होता है, और मैं रोज आकर अपने शरीर का मांस खाता हूँ, न जाने कब मुनी अगस्ति यहां पर पधारेंगे, और मुझे इस कष्ट से मु तो तुम्हारे सौभाग्य से मैं यहां पर आया हूँ, मैं ही मुनी अगस्ति हूँ, और बोलो मैं तुम्हारी किस प्रकार से सहायता कर सकता हूँ, तब राजा अत्यंत प्रसन्न हुए और जमीन पर लेट कर महर्शि अगस्ति के चरणों को वंदन करने लगे, राजा रक्षय लोक की प्राप्ति हो सके, हे रिशी, मैं आपको ये दिव्य आभुशन भेट करता हूँ, कृपया आप मुझ पर कृपा करे, राजा की दुख भरी बातें सुनकर मुनी को उन पर दया आ गई, जैसे ही राजा ने वह दिव्य आभुशन महर्शि अगस्तिय के हाथ पर रखा, उसी समय उनका मृत शरीर अद्रश्य हो गया, और वे उस पाप से मुक्त हो गए, और फिर महर्शि अगस्तिय से आज्या लेकर वे उस दिव्य विमान में बैठ कर ब्रम्ह लोक को चले गए, इस प्रकार से उस राजा श्वेत को दान न करने के पाप से मुक्ति म मिली और उन्हें प्रिथवी लोक पर आकर स्वयम का ही मांस खाना पड़ा, हे देवर्शी, अब मैं तुम्हें भोजन के नियम बताता हूँ, आप इसे ध्यान से सुनिये, भोजन शुरू करने से पहले थोड़ा सा अन्न भूमी पर रखना चाहिए, ताकि देवता, पशु पक्षी, सर्प, दैत्य, तथा प्रेत पिशाच, जो अपने कर्म बंधन से बंधे हुए हैं, उन सभी को अन्न की प्राप्ति हो, यदि भोजन करते समय कोई अतिथी आ जाए, तो उसका स्वागत करे, और उसे आसन देकर प्रणाम करके उसका सतकार करे, फिर उसे प्रिष्ण कहते हैं, मनुष्य को पिता के घर में रहने वाली विवाहित कन्या, दुखिया और गर्भ धारन की हुई स्त्री, तथा व्रिद्ध को भोजन कराने के बाद ही भोजन करना चाहिए, इन सभी को भोजन कराए बिना, जो स्वयम भोजन ग्रहन करता है, उसका व्रिद्ध आदि के हिस्से का भोजन करता है, उसका भोजन विष्ठा के समान हो जाता है, और जो बिना दान की ये ही भोजन ग्रहन करता है, उसका भोजन विश के समान बन जाता है, मनुष्य को कभी भी दुराचारी व्यक्ति द्वारा दिया गया, अत्वा दूसरों अपमानित करके दिया गया भोजन, कभी भी ग्रहन नहीं करना चाहिए. मनुष्य को चाहिए कि परोसे हुए भोजन का अग्रभाग, अग्नि को दे कर ही भोजन करना चाहिए. भोजन को एकाग्र चित्त होकर करना चाहिए. प्रथम मीठा, फिर लवन और खटा और अंत में एवं तीखे पदार्थों का सेवन करे, प्रथम तीन निवाले, मौन होकर ग्रहन करने चाहिए. ऐसा करने से व्यक्ति के सभी पापकर्म तुरंत नश्ठ हो जाते हैं, और भगवान की कृपा से उसे जीवन भर कभी अन्न की कमी महसूस नहीं होगी. श्री कृष्ण कहते है पूर्व दिशा में बैठ कर भोजन करने से, व्यक्ति रोगों से और मानसिक तनाव से मुक्त हो जाता है. बीमार बुजर्गों को पूर्व की ओर मुख करके भोजन अवश्य करना चाहिए. इससे उनके स्वास्थि में सुधार होता है. क्योंकि पूर्व दिशा उगते सूर्य की दिशा है, और सूर्य देव बल, आरोग्य तथा दीरगायू प्रदान करते हैं, विद्या की अभिलाशा रखने वाले मनुष्य को उत्तर दिशा की ओर मुख करके भोजन करना चाहिए. ये दिशा देवी सरस्वती की दिशा है. ध्यान रहे, दक्षन दिशा की ओ और मुख करके भोजन न करे, ये मृत्यू की दिशा होती है. इस दिशा में मुख करके भोजन करने से आयू कम होती है. तूटे फूटे बरतनों में भोजन नहीं करना चाहिए. ये दुरभाग्य को निमंत्रण देता है. भोजन हमेशा स्वच्छ थाली में ही करना चाहिए गंदी थाली में भोजन करने से जीवन में दुर्भाग्य आता है एकादशी के दिन तामसिक अन्न का सेवन न करे जो मनुष्य एकादशी के दिन तामसिक अन्न अर्थात मांस का सेवन करता है लक्षमी उसे छोड़ कर चली जाती है भोजन का अपव्याय करना अनर्थ माना गया है इसीलिए थाली में जितना आवश्यक हो उतना ही भोजन ले अगर कोई व्यक्ति साथ में भोजन कर रहा हो तो उसका भोजन समाप्त होने तक उठकर नहीं जाना चाहिए इससे पित्र देव नाराज हो जाते हैं भोजन के बाद थाली में हाथ धोना अनुचित माना गया है थाली में हाथ धोने से अन्न का अपमान होता है भोजन के बाद थाली में हाथ धोने वाले लोग नीच योनी में जन्म लेते हैं सबसे महत्वपूर्ण बात ध्यान रहे कि व्यक्ति को बिस्तर पर बैठकर कतई भोजन नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से व्यक्ति कई प्रकार के रोगों से ग्रसित हो सकता है। भोजन केवल जमीन पर आशन बिचा कर उस पर बैठकर ही करना चाहिए। भोजन करते समय इश्टकारक परिणाम प्राप्त होते हैं। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, जिस भोजन के उपर से कोई पैर रख कर चला गया हो, अथवा कोई व्यक्ती भोजन को लांग कर गया हो, तो ऐसे भोजन को कभी खाना नहीं चाहिए। ऐसा भोजन अशुद्ध हो जाता है। यदि अन्न में बाल निकलता है, तो उसे ईश्वर को कभी प्रसाद के रूप में नहीं चढ़ाना चाहिए, और नाहीं स्वयम खाना चाहिए। ऐसा भोजन प्रेतों को प्राप्त हो जाता है। श्री कृष्ण कहते हैं, मनुष्य को दूसरों के लिए परोसा हुआ भोजन भी नहीं खाना चाहिए। जो मनुष्य दूसरों का भोजन चीन के खाता है, अथ्वा किसी को बिना दिये ही स्वयम उस अन्न का उपभोग करता है। उससे देवी अन्न पूर्णा रुष्ठ हो जाती है। भोजन सभी में बाट कर खाना चाहिए। दूसरों के हिस्से का भ उन्यकर्म नश्ट हो जाते हैं। पवित्र आसन पर बैठकर अपने पैरों को भूमी पर रखकर पूर्व की ओर सूर्या भिमुख होकर अन्न ग्रहन करना ही सर्वोत्तम माना गया है। पूर्वा भिमुख होकर भोजन करने से यश की प्राप्ती होती है। और उत्तर की ओर करके भोजन करने से सत्य की प्राप्ति होती है। दोनों हाथ, दोनों पैर, तथा मुख को पानी से ढोकर भोजन करना चाहिए। भोजन के पात्र को भूमि पर रखकर अंग्रहन करना ही सर्वश्रेष्ठ माना गया है। शास्त्रों में इस प्रकार के भोजन को उपवास के सम बताया गया है, मनुष्य को क्रोध रहित होकर भोजन करना चाहिए, क्रोध की अवस्था में भोजन करने से भोजन का अपमान होता है, और कई व्याधियां उत्पन्न होती है, यदि चित कहीं और हो, तब भी भोजन नहीं करना चाहिए, और गुस्से से भरे मन से भी भोजन क जो जूते पहन कर भोजन करता है, इस प्रकार के भोजन को आसुरी भोजन कहा गया है। इसके साथ ही बोजन करने से दरिद्रता आती है, भोजन करते समय वेदों का उच्चारण नहीं करना चाहिए, शास्त्रों के अनुसार स्त्री को पती के भोजन के बाद ही भोजन कर लेना चाहिए, यदि पती घर से दूर हो तो पती को ध्यान करके भोजन ग्रहन करना चाहिए इससे पती की आयू लंबी होती है और स्त्री सदा सुहागिन रहती है। पती से पहले भोजन करना शास्त्रों में शुभ माना नहीं गया है। इससे पती की आयू कम हो जाती है। की छाया अवश्य होनी चाहिए। केवल एक वस्त्र पहन कर भी भोजन करना अनुचित होता है। अत्वा नग्न अवस्था में भोजन ग्रहन करना अशुभ होता है। इससे जीवन में दुर्भाग्य आता है। सवारी पर बैठकर अर्थात किसी वाहन में बैठकर भी भोजन ग्रहन करना अनुचित होता है, साथ ही शैया पर बैठ कर भोजन करने से व्यक्ति की आयू कम हो जाती है, हस्ते हुए अथवा रोते हुए भोजन करना अनिष्ट कारक होता है, इससे गले में अन फस कर प्राण जाने का भी खत्रा बना रहता है, तो दोस्तों, इस प्रकार से भगवान श्री कृष्ण ने देवर्शि नारद को भोजन करने का महत्व बताया है। आपको यह कथा कैसी लगी कमेंट करके अवश्य बताए। जानकारी अच्छी लगी तो विडियो को लाइक जरूर करे और कमेंट में जैश्री कृष्ण अवश्य लिखे। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी का धन्यवाद।